नमस्कार, मैं हूं स्वप्निल वर्मा और आप सभी देख रहे हैं TV9 Rajasthan. Rajasthan में एक बार फिर से पेपर लीक हुआ है। पेपर लीक मामले में एक बस भी कब्जे में ले ली गई है। आरोप है कि परीक्षार्थी इसी बस में बैठकर परीक्षा दे रहे थे। परीक्षा स्थगित हो गई है। सरकार के वही रटे रटाए बयान है और है दोषारोपण।
जुडिशरी के अंदर पेपर लीक होने लग गए हैं। बहुत ही चिंताजनक स्थिति है। rajasthan वो राज्य, पहला राज्य देश के अंदर जिसने लोगों को जेल में डाल रखा है। आज भी जो जिसने ये हरकत की है, सख्त उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। आपको शायद मालूम है कि हम लोगों ने कानून पास किया अभी बजट के, बजट के पहले सेशन के अंदर असेंबली में कानून बना दिया। अब इसका कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी और जो तो और कड़ा कानून बनाएंगे, पर किसी कीमत पर यहाँ लीक नहीं होने देंगे। पर दुर्भाग्य से कई राज्यों के अंदर, जुडिशरी के अंदर, rajasthan जुडिशरी के अंदर और आर्मी के अंदर भी पेपर लीक हो रहे हैं। ये चिंताजनक स्थिति बनी हुई। कुछ कुछ ऐसे गिरोह बन गए जो यही काम करते हैं, बच्चों को गुमराह करते हैं।
बस अब जरा आपको 2020 में सचिन पायलट की बगावत और 2022 में राज्यसभा चुनाव के समय की वो तस्वीरें दिखाते हैं जब गहलोत सरकार पर संकट था और CM गहलोत अपने विधायकों को बचाने के लिए बस बस और होटल होटल घूम रहे थे। यही नहीं, बात सिर्फ rajasthan की ही नहीं है, बल्कि मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक या कोई और भी राज्य हो, जहां पर भी कांग्रेस पर संकट आया तो rajasthan के मुखिया सबसे आगे खड़े होकर उनकी अगवानी करते हुए दिखे। संकट वाले राज्यों के विधायकों को ले जाने को लेकर उन्हें रुकने की उच्चतम व्यवस्था का भी इंतजाम किया ताकि वहां के कांग्रेस विधायकों की खरीद फरोख्त ना हो सके। बसों से लेकर लग्जरी होटल तक की व्यवस्था की गई। वहां पर सर्विलांस भी लगाए गए। कहा तो यहां तक भी जाता है कि विधायकों के फोन तक टैप किए गए ताकि विधायक टूटे नहीं और सरकारें बची रहें। खैर, बीते करीब 4 सालों में CM गहलोत ने अपनी जादूगरी का पूरा मुजाहरा पेश किया, मगर इन्हीं 4 सालों में rajasthan में करीब दर्जन भर ऐसी परीक्षाएं हुई हैं जिनमें लाखों बच्चों का भविष्य दांव पर था, मगर उनमें से ऐसी कोई भी परीक्षा नहीं रही जिस पर लीक का कलंक ना लगा हो। चलिए जरा उन तमाम परीक्षाओं को आपको तारीखों के साथ याद दिला देते हैं। लाइब्रेरियन भर्ती 2018 दिसंबर 2019 में भर्ती परीक्षा पेपर लीक के चलते रद्द हो गई।
जेईएन सिविल डिग्री 2018 दिसंबर 2020 में परीक्षा पेपर लीक के चलते रद्द। रीट लेवल दो 2021 सितंबर 2021 में हुई इस भर्ती परीक्षा का पेपर लीक हुआ, करीब चार महीने बाद हुआ रद्द। कांस्टेबल भर्ती 2018 मार्च 2018 को परीक्षा का पेपर लीक हुआ, परीक्षा रद्द कर दी गई। कांस्टेबल भर्ती 2022 मई 2022 में दूसरी पारी का पेपर लीक, पेपर रद्द कर दोबारा परीक्षा हुई। हाईकोर्ट एलडीसी भर्ती मार्च 2022 में भर्ती परीक्षा पेपर लीक, परीक्षा रद्द। एसआई भर्ती 2022 पेपर लीक के आरोप में 12 लोग गिरफ्तार हुए, परीक्षा रद्द नहीं हुई। मेडिकल ऑफिसर 2021 पहले दो बार परीक्षा ऑनलाइन हुई, गड़बड़ी के चलते बाद में कराई गई ऑफलाइन परीक्षा। सीएचओ भर्ती 2022 भर्ती होने के बाद पेपर लीक को लेकर मुकदमा दर्ज हुआ। वन रक्षक भर्ती 2020 एक पारी का पेपर सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, परीक्षा रद्द हुई, फिर दोबारा परीक्षा कराई गई। बिजली विभाग टेक्निकल हेल्पर भर्ती 2022 छह केंद्रों पर परीक्षा रद्द हुई। सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2022 सामान्य ज्ञान का पेपर लीक हुआ और परीक्षा रद्द कर दी गई। आपको बता दें, साल 2023 के आखिरी महीने में rajasthan में विधानसभा के चुनाव होने हैं। गहलोत सरकार सत्ता में रिपीट का दंभ भर रही है, मगर क्या सरकार के मंत्री और उनके मुखिया इन तमाम सवालों के जवाब दे सकते हैं कि पिछले चार वर्षों में किस तरह से वो विधायकों को बचाने में सरकारी तंत्र का उपयोग करते रहे? उनका उपयोग परीक्षा के पत्रों को बचाने में क्यों नहीं किया गया? क्यों नहीं परीक्षा पत्रों को बनाने वाले लोगों को सर्विलांस में लेकर गया गया? क्यों नहीं परीक्षा पत्रों को बनाने वाले लोगों को सर्विलांस में रखा गया? क्यों नहीं उनके फोन जब्त किए गए? क्यों नहीं परीक्षा पत्रों को किसी लग्जरी होटल में रखवाया गया? विपक्ष का आरोप है कि परीक्षा लीक में सरकार हमेशा मछलियों पर कार्रवाई करती है, लेकिन मगरमच्छ बच जाते हैं। तो सवाल है कि जितनी भी परीक्षाएं लीक हुई हैं, सरकार ने उन पर ऐसा कौन सा एक्शन लिया है, और अगर लिया भी है तो ऐसा कैसा एक्शन है कि rajasthan जैसे राज्य के अपराधी इतने बेखौफ क्यों हैं आखिर? नमस्कार।